मछुआरों को न्याय दिलाने राल्फ हक परिषद का वाशी में संवाद कार्यक्रम चौथे खाड़ी पुल को लेकर बनी आंदोलन की रणनीति। वाशी खाड़ी पुल पर बन रहे चौथे पुल को लेकर नवी मुंबई पुनर्वसन सामाजिक संस्था ने आंदोलन तेज कर दिया है। मछुआरा अधिकार क्रांति की शुरुआत करते हुए आज वाशी के रघुलीला बैंक्वेट हॉल में राल्फ हक संवाद कार्यक्रम आयोजित किया गया, जहां सोशल इम्पैक्ट एसेसमेंट के बिना खाड़ी पुल बनाने की तैयारी और मछुआरों के नुकसान की उपेक्षा को लेकर विस्तृत चर्चा हुई। नेशनल एसोसिएशन ऑफ Fishermens के चेयरमैन डॉक्टर गजेंद्र भांजी ने कहा कि मछुआरों की सहमति के बिना खाड़ी पर चौथा पुल बनाना अवैध है। उन्होंने कहा कि एमएसआरडीसी को चाहिए कि पहले मछुआरों का पुनर्वसन करे, उन्हें नुकसान भरपाई दे, फिर खाड़ी पर पुल बनाए। डॉक्टर भानजी ने चेतावनी दी कि यदि मनमानी हुई तो ब्रिज को किसी भी हाल में बनने नहीं देंगे।
बहुत ताकत के साथ उसको लड़ा देंगे, हम छोड़ेंगे नहीं। हमारा हिसाब ठीक है, हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, लेकिन अगर हमारे ज़बरदस्ती करेंगे और गांव उठाएंगे और कुछ नहीं मछुआरों को सोचेंगे, आगरी का कुछ नहीं सोचेंगे, ये भंडारी का कुछ नहीं सोचेंगे, तो हम विरोध करेंगे, ब्रिज बनने ही नहीं देंगे। अभी जो रॉल्फ जो तैयार हो गया है वो बहुत सारी एसोसिएशंस है और नैब जैसी नेशनल एसोसिएशन ऑफ फिशरमैन जैसी ये उसमें इंक्लूड हो गई है। इसका मतलब हमें तो बहुत ताकत के साथ उसको लड़ा देंगे, हम छोड़ेंगे नहीं। कि दशरथ भगत ने इधर से चालू किया है, उनको तो यहाँ से ही शुरू करेंगे। और ऐसे ही प्रोजेक्ट बाधित जो प्रोजेक्ट है, वाढवण बंदर लो, शिवड़ी पुल ले लो, और बहुत सारे हैं। अगर ये सीधी तरह से नहीं मानते तो हमारे एमपीज जो है उनको हाउस में, लोकसभा में खड़ा बोलेंगे कि भाई ये ऑब्जेक्शन ले लो, ऐसा करना पड़ेगा हमें।
संवाद कार्यक्रम में मच्छीमार सेल के प्रदेश उपाध्यक्ष Chandu Patil, national fisherman association के अध्यक्ष विकास कोली, एडवोकेट सुरेश ठाकुर, सिडको प्रकल्पग्रस्त संघर्ष समिति के अध्यक्ष मनोहर पाटिल, आगरी कोली ईस्ट इंडिया सागरी परिषद के अध्यक्ष जयेश आकारे समेत मुंबई, नवी मुंबई, थाने एवं रायगढ़ के मछुआरा संगठनों के तमाम प्रतिनिधि और नेता उपस्थित थे, जिन्होंने प्रोजेक्ट बाधित मछुआरों को कानून सम्मत मुआवजा कैसे मिले इसकी रणनीति पर चर्चा की। आगरी समाज के अध्यक्ष राजाराम पाटिल ने चौथे पुल के निर्माण से पहले सामाजिक प्रभाव रिपोर्ट बनाने की मांग की। उन्होंने कहा कि अब तक सारे खाड़ी पुल बिना सोशल इम्पैक्ट असेसमेंट के बने हैं, जिनमें मछुआरों के हक और अधिकारों की भारी उपेक्षा हुई है, लेकिन अब ऐसा नहीं होने देंगे।
अभी हमारे यहाँ न्यू बॉम्बे एयरपोर्ट बन रहा है, उसमें भी सोशल इम्पैक्ट रिपोर्ट नहीं हुआ, नावा शिवड़ी में नहीं हुआ, कोस्टल रोड शिवड़ी में नहीं हुआ, शिव स्मारक में सोशल इम्पैक्ट रिपोर्ट नहीं हुआ। तो ये सब प्रोजेक्ट है उसको हम अभी रोकेंगे, क्योंकि पहले सोशल इम्पैक्ट रिपोर्ट करो, बाद में तुम्हारा काम चालू करो। और इसके लिए हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जाने की तैयारी हमने की है। पहली बार आ, कानून के ऊपर लेटर लिखे हमने, हम सभी गवर्नमेंट ऑफिसर्स और सब प्रोजेक्ट करने वाली कंपनी है उनको भी लिखा है कि आप सोशल इम्पैक्ट रिपोर्ट करो। और इसके लिए 27 कोलीवाड़ाज है, उसमें सभा हो जाएगी, ग्राम सभा हो जाएगी, हम जागृति करेंगे और मीडिया में बहुत सारी चर्चा इसकी करेंगे। और जागृति होने के बाद शासन के ध्यान में भी आएगा कि कोली लोगों को यहाँ मछुआरों को फंसाया जा रहा है। ये फंसाने का काम महाराष्ट्र गवर्नमेंट और केंद्र सरकार भी कर रहे हैं। और जो अभी दिल्ली में भी शेतकरी लोगों का आंदोलन चालू है, हमारे इधर सेज का भी आंदोलन हुआ था, इसमें सब स्थानिक लोगों को फंसाया गया है और इसका कानून का जागृति करने का काम इस आंदोलन आंदोलन में ज़्यादा होगा।
वहीं मछुआरों को न्याय दिलाने rights of water, land of forest and sea यानी राल्फ्स हक संवाद कार्यक्रम का आयोजन करने वाले दशरथ भगत ने कहा कि प्रोजेक्ट कोई भी हो, बाधितों का पुनर्वसन होना ही चाहिए, लेकिन एमएसआरडीसी वासी गांव के सैकड़ों मछुआरों के साथ अन्याय कर रही है। उन्होंने कहा कि राल्फ संवाद में जिस तरह मछुआरा नेताओं ने एकजुटता दिखाई है, उससे उम्मीद बढ़ी है कि हम न्याय और नुकसान भरपाई पाने में सफल रहेंगे।
वाशी गांव का खाड़ी है जो मच्छी मच्छ फिशरमैन जो मच्छी मच्छीमारी हक चळवळ है, इस चळवळ के बारे में लोग ये हमें सपोर्ट कर रहा है। जो लोग उसके अंदर इफेक्ट होने अफेक्टेड होने वाले जो लोग, वो अफेक्टेड होने वाले लोगों को अभी सही ढंग से आदर्श पैकेज का न्याय मिल सकता है। अभी सोशल इम्पैक्ट रिपोर्ट ही प्रथम मांग है क्योंकि सोशल इम्पैक्ट रिपोर्ट के माध्यम से ही कितने परिवार, कितने कुटुंब जो जिसकी उपजीविका नष्ट होने वाले हैं और किस कैसे कैसे नष्ट होने वाले हैं और टोटल नष्ट होने के बाद उनका एक्चुअल आदर्श पैकेज क्या रहेगा, ये अभी हमारे सकारात्मक साकार होने के लिए आ रहा है। ऐसा क्योंकि ये इतने बड़े-बड़े नेता आने से हमारी हिम्मत बढ़ गई और ऐसा ही ये जो रॉल के माध्यम से हम जन जागृति, कायदे की जन जागृति करें, कानून की जन जागृति करेंगे और हर प्रकल्प में आदर्श पैकेज होना चाहिए। प्रकल्प को विरोध हम नहीं करेंगे, लेकिन प्रकल्प, प्रकल्प के माध्यम से लोग विस्थापित नहीं तो स्थापित होना चाहिए। एक सकारात्मक कि हाँ, सब ने सपोर्ट किया है, सबने पाठिंबा दिया है कि समय पे जब रास्ते पे उतरने की नौबत आएगी तो हम सब मिलके आपके साथ रहेंगे और इसलिए हमारी हिम्मत ज़्यादा बढ़ गई है।
Bureau report, TV one India.
Latest update और खबरों के लिए tv1india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।